उत्तराखंड क्रांति दल ने 10 साल इस इस विधानसभा में काम किया है। लोगों ने उनको एक सिरे से खारिज किया है, लगातार दो चुनाव हरा दिए। अब वो चार पाँच हज़ार वोट लाते हैं, जितना एक निर्दलीय लाता है वैसे लाता है। अब उत्तराखंड क्रांति दल नाम की कोई चीज़ नहीं है मतलब। क्योंकि एक निर्दलीय भी लाता है, पाँच हज़ार दो भी लाता है, और इस बार मेरे ख्याल से मुझे लगता है वो डेढ़ दो हज़ार में सिमटने वाला है, ये निश्चित है। सबसे पहला जो मेरा काम रहेगा वो ये रहेगा, जो यहाँ से रेफर सेंटर बना रखे हैं इन्होंने द्वाराहाट और चौखुटिया के अंदर, वो रेफर सेंटर को बंद करके अल्ट्रासाउंड की मशीन, एक्सरे मशीन, उनके गायनों के डॉक्टर, जो महिलाओं के लिए विशेष रूप से, मैं महिलाओं महिलाओं के लिए कहूँगा, ये बिल्कुल निश्चित रूप से पहला काम ही मेरा यही है। ऐसा ही चौखुटिया में पहले दो डॉक्टर हुआ करते थे, आज सत्रह डॉक्टर। ऐसे ही रोडू के क्षेत्र में देखो गांव-गांव रोड पहुंच चुकी है, विकास की ऐसी बयार है और इतने काम हुए हैं, रिकॉर्ड काम हुए हैं। यहाँ पर बैंक खुल गया है, बरसों से बीसों सालों से वो मामला था और आप बैंक यहाँ पर देख रहे हैं, बैंक यहाँ पर खुला है। और देखो जहाँ तक विधायक जी के ऊपर आरोप का विषय है, देखो आरोप प्रत्यारोप राजनीति का एक हिस्सा है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का प्रतिपक्ष संवाद पर। मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। 14 फरवरी को उत्तराखंड में मतदान होना है और उसी दिन ये लगभग तय हो जाएगा कि आखिर सरकार किसकी बनने वाली है। हालांकि रिजल्ट आएंगे 10 मार्च को। उससे पहले तमाम प्रत्याशी अब इस जुगत में लग गए हैं कि आखिर जनता के साथ संवाद कैसे स्थापित किया जाए, जनता को ये कैसे बताया जाए कि वो उनके लिए क्या नया लेकर आए हैं, क्या दावे वादे इस बार कौन सा प्रत्याशी लेकर आया है। अनिल शाही फिलहाल हमारे साथ मौजूद है, द्वाराहाट से बीजेपी के प्रत्याशी हैं। सर, स्वागत है आपका प्रतिपक्ष संवाद पर।
धन्यवाद मेघना जी।
सर देखिए, अभी द्वाराहाट में मुकाबला त्रिकोणीय नजर आ रहा है, इसके अलावा और तमाम पार्टियां भी इस बार चुनाव में कूद पड़ी हैं। यहाँ पर प्रत्याशी के तौर पर पहले महेश नेगी का नाम सामने आ रहा था, लेकिन ऐन वक्त पर आपका नाम सामने आया, यानी कि आप कहीं ना कहीं जनता के बीच जाते रहे होंगे, लेकिन अभी प्रत्याशी के तौर पर जनता के लिए आप नया चेहरा हैं। तो पाँच साल में ऐसा आपने क्या किया है जनता के लिए कि ये नया चेहरा होने के बावजूद भी आपको इस बार जनता वोट देने के लिए आप पर विश्वास जाहिर करे?
नहीं, नया चेहरा नहीं, मैंने 2007 में, 12 में, 17 में लगातार मैंने टिकट मांगा है, कोई नया चेहरा नहीं है। संगठन के लिए हम तेईस साल से काम कर रहे हैं और जहाँ तक जनता के लिए काम का विषय है, बहुत सारे काम हमारी पार्टी ने किए हैं और क्योंकि हम पार्टी से संबंधित लोग हैं तो हम, मैं तो ये कहूँगा कि जो पार्टी के काम है वो सब हमारे काम है, तो इसलिए पार्टी ने बहुत काम किए हैं। अभी देखो आप यहीं पर ही आप देख लीजिए, एक उदाहरण, यहाँ पर बैंक खुल गया है, बरसों से बीसों सालों से वो मामला था और आप बैंक यहाँ पर देख रहे हैं, बैंक यहाँ पर खुला है। उसके अलावा देखो द्वाराहाट में हम जहाँ स्वास्थ्य की बात करते हैं वहाँ दो डॉक्टर हुआ करते थे 2017 से पहले, आज वहाँ 19 डॉक्टर हैं। ऐसा ही चौखुटिया में पहले दो डॉक्टर हुआ करते थे, आज सत्रह डॉक्टर। ऐसे ही रोडू के क्षेत्र में देखो गांव-गांव रोड पहुंच चुकी है, विकास की ऐसी बयार है और इतने काम हुए हैं, रिकॉर्ड काम हुए हैं, इसलिए विकास का कहीं कोई मैटर नहीं, बहुत विकास हुआ है।
जी, तो सर आपने मतलब कोशिश की, लेकिन परिणाम आपको अब मिला। जनता को परिणाम इस तौर पर मिलेगा कि जो आप स्वास्थ्य सेवाओं की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं इतने डॉक्टर्स होने के बावजूद भी यहाँ पर देखा गया है कि रेफरल सिस्टम बहुत ज़्यादा है, यहाँ से हल्द्वानी या किसी और जगह भेज दिया जाता है। क्या उसमें अगर आपको वोट दिया जाता है तो सुधार आ पाएगा? आपका विजन क्या है, क्या प्लानिंग है उसकी?
बिल्कुल बिल्कुल, निश्चित ही निश्चित। सबसे पहला जो मेरा काम रहेगा वो ये रहेगा, जो यहाँ से रेफर सेंटर बना रखे हैं इन्होंने द्वाराहाट और चौखुटिया के अंदर, वो रेफर सेंटर को बंद करके अल्ट्रासाउंड की मशीन, एक्सरे मशीन, उनके गायनों के डॉक्टर, जो महिलाओं के लिए विशेष रूप से, मैं महिलाओं महिलाओं के लिए कहूँगा, ये बिल्कुल निश्चित रूप से पहला काम ही मेरा यही है।
सर, जो वर्तमान विधायक यहाँ पर हैं उन पर कई तरह के आरोप लगे, हालाँकि वो खारिज हो गए, कहीं ना कहीं पार्टी की छवि उससे धूमिल हुई। आरोप खारिज होने के बाद भी जनता कहीं ना कहीं उन मुद्दों को याद रखती है। आपके ऊपर एक और बड़ा भार है, एक चुनौती है कि आप पार्टी की इमेज को, अगर आप उसे डैमेज मानते हैं तो डैमेज कंट्रोल करें, तो क्या जनता के लिए सोचते हैं, क्या महिला सुरक्षा के लिए आप सोचते हैं?
नहीं, महिला सुरक्षा के लिए लगातार भारतीय जनता भी काम करती है। आप देखते हैं हमारा स्लोगन ही है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये हमारा स्लोगन है। और देखो जहाँ तक विधायक जी के ऊपर आरोप का विषय है, देखो आरोप प्रत्यारोप राजनीति का एक हिस्सा है और जब तक वो सिद्ध नहीं हो जाते इन आरोप को कभी नहीं मानना चाहिए। राजनीति यहाँ तो कोई भी किसी के खिलाफ भी बोल देता है, ये तो राजनीति का एक ट्रेंड हो गया है। जब तक सिद्ध नहीं हो सकते, नहीं हुए हैं, तब तो इसको जनता ने भी नहीं स्वीकार करना चाहिए, हम लोगों ने भी इसको नहीं मानना चाहिए।
सर, यहाँ पर आपका जो मुख्य मुकाबला है वो है मदन बिष्ट जो कि कांग्रेस से हैं और उसी के साथ पुष्पेश त्रिपाठी जो कि यूकेडी से हैं। भले ही उत्तराखंड में जो मुकाबला है लगातार बीजेपी कांग्रेस के बीच रहा, लेकिन इस जगह पर यूकेडी अच्छा खासा प्रभाव डालती है। इसके अलावा और पार्टियां भी जो है मैदान में हैं, उस चुनौती से निपटने के लिए और उनसे अलग करने के लिए क्या विजन है?
नहीं, कोई चुनौती नहीं है। उत्तराखंड क्रांति दल ने 10 साल इस इस विधानसभा में काम किया है, लोगों ने उनको एक सिरे से खारिज किया है, लगातार दो चुनाव हरा दिए। अब वो चार पाँच हज़ार वोट लाते हैं, जितना एक निर्दलीय लाता है वैसे लाता है। अब उत्तराखंड क्रांति दल नाम की कोई चीज़ नहीं है, मतलब क्योंकि एक निर्दलीय भी लाता है पाँच हज़ार, दो भी लाता है, और इस बार मेरे ख्याल से मुझे लगता है वो डेढ़ दो हज़ार में सिमटने वाले, ये निश्चित है। कांग्रेस से हमारा मुकाबला, जहाँ तक कांग्रेस की बात है, लोगों ने उनको देख लिया है एक बार। जनता का ये मन है कि एक बार नए व्यक्ति को जो है ट्राई करके देखें ये कितना काम कर सकता है, कितनी इसके अंदर क्षमता है। लोगों में एक बयार है, लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल नया व्यक्ति आना चाहिए ताकि हम नए व्यक्ति की क्षमताओं को भी समझ सकें, नए व्यक्ति की कार्यप्रणाली को जानना चाह रहे हैं लोग बाग।
सर, महंगाई, बेरोजगारी, पलायन, ये तीन मुख्य मुद्दे हैं जिसको लेकर उत्तराखंड में लगातार प्रचार प्रसार कांग्रेस कर रही है और कहीं ना कहीं इसको लेकर कांग्रेस पूरी तरह से मूड में आ गई कि यही मुद्दे उनके घोषणा पत्र में भी शामिल हैं। तो इन तीन चीजों को दूर करने के लिए क्या तैयारी?
नहीं नहीं, इसके लिए हमारा प्रयास रहेगा और स्वाभाविक है जब समय धीरे धीरे बढ़ता है तो महंगाई तो होती है, ये कोई ऐसा विषय नहीं है, कोई नया विषय नहीं है। हाँ, ये है कि इसमें थोड़ा नियंत्रण होना चाहिए, इसमें मैं भी इस बात को मानता हूँ, लेकिन ये महंगाई तो एक सतत प्रक्रिया है। आज कोई चीज़ एक रुपये की है तो कुछ दिनों बाद वो वो सवा की होगी, फिर दस पैसा बीस पैसा ऐसा बढ़ता रहता है। ये कोई ऐसा मैटर नहीं है। जनता इसको नहीं मान रही है। जनता ये कह रही है कि जो नरेंद्र मोदी जी ने जो एक गरीब आम व्यक्ति को, गांव को केंद्र मान के, गरीब व्यक्ति को केंद्र मान के जो उनने उनके काम है, किसान सम्मान निधि हो और स्वास्थ्य से संबंधित उनके जो पाँच लाख रुपए में मुफ्त जो है उनका स्वास्थ्य जो उनका इलाज के लिए जो गवर्नमेंट दे रही है, उसके अलावा किसान सम्मान निधि है और आपका कई कई हैं, अपना उज्ज्वला गैस गैस कनेक्शन का है, जो उनको शौचालय मुक्त जो बनाया है, स्वच्छ भारत लगे, बहुत सारे ऐसी योजनाएं हैं। और राष्ट्रीय स्तर पर भी हम देखेंगे तो राष्ट्रीय स्तर पर भी नरेंद्र मोदी जी ने, भारतीय जनता पार्टी ने देश का स्वाभिमान बढ़ाया है। इसलिए निश्चित ही महिलाओं का, पुरुष का जो राष्ट्रवादी चिंतन जो करते हैं, उन सब का रुझान भारतीय जनता पार्टी की ओर दिख रहा है।
सर आखिरी सवाल, यहाँ बगावत जो थी, जो पार्टी के अंदर नजर आ रही थी, उसको थाम लिया गया है। आपने कहा था कि पार्टी के सदस्य हैं, मान जाएंगे और मान भी गए हैं, लेकिन महेश नेगी ने कहा कि कहीं ना कहीं उनके साथ साजिश हुई है, ऐसा लग रहा है कि टिकट उनका जानबूझकर काटा गया। ये भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि आपकी पुष्कर सिंह धामी के साथ जो मित्रता है वो ज़्यादा है, उसका फ़ायदा आपको मिला। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें होने के बावजूद क्या आपको लगता है कि जनता आप पर विश्वास जाहिर करेगी?
नहीं नहीं, निश्चित विश्वास जाहिर करेगी। देखो ऐसा है, ये टिकट जो होता है वो पार्टी का निर्णय होता है, ये कोई एक व्यक्ति का निर्णय नहीं है, ये पुष्कर सिंह धामी का या कोई प्रदेश अध्यक्ष का या राष्ट्रीय अध्यक्ष का किसी एक व्यक्ति का नहीं है। ये पार्लियामेंट्री बोर्ड का एक सामूहिक जो नेतृत्व होता है वो उसका उस पर निर्णय लेता है। मित्रता और ये अलग विषय है, मित्रता घर में होगी लेकिन पार्टी में कोई मित्रता नहीं होती। जो जो उनको ठीक लगता है, जो सर्वे ठीक आती है उसके आधार पर टिकट देते हैं। और जहाँ तक विषय उनकी साजिश का विषय है, हो सकता है इसमें साजिश हो, कांग्रेस की साजिश हो, यूकेडी की साजिश हो, ये हो सकता है। बाकी देखो भारतीय जनता पार्टी के लोग एकजुट होकर काम करते हैं। आप देख रहे होंगे रघुनाथ सिंह चौहान जी हैं अल्मोड़ा से, उनका भी टिकट कटा है। कोई ऐसा विषय, कोई बहुत ऐसा विषय नहीं है, टिकट तो करते रहते हैं, मिलते रहते हैं, ये नया आगे भी ऐसा होते रहेगा। और बलवंत सिंह भौरियाल है कपकोट से, उनका क्यों टिकट कट गया है, उन पर कौन से आरोप थे? तो विषय ये नहीं है, विषय ये है कि वो सर्वे होती है, सर्वे के आधार पर ये सब भारतीय जनता पार्टी तय करती है।
सर आखिरी सवाल, द्वाराहाट की जनता काफ़ी उम्मीदें रखती है क्योंकि यहाँ पर विकास कार्य बहुत हो सकते हैं, बहुत सारी संभावनाएं हैं जिनको तराशना भी बाकी है। भले ही पाँच साल बीजेपी को दिए, लेकिन अभी बहुत कुछ यहाँ पर होना बाकी है, चाहे स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, हर चीज़ की बात कर ली जाए। आखिरी संदेश द्वाराहाट की जनता के लिए क्या होगा?
मेरा संदेश ये है कि हमने जो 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 स्टार्टिंग के जो दस साल थे वो हमने बर्बाद किए उत्तराखंड क्रांति दल को देके, क्योंकि ये क्षेत्रीय दल के लोग हैं, इनका ये सौदेबाजी करते हैं। 2002 में आए तो नरेंद्र तिवारी जी के साथ इनकी सौदेबाजी होती है और ये पूरी सरकार में आ जाते हैं। फिर 2007 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती तो कैबिनेट में मंत्री इनको दिया जाता है और भी अन्य खाने, अब जानते हैं कई प्रकार की सौदेबाजी हुई और ये सरकार में आए। ये विकास करने वाले लोग नहीं है, इनकी पोल खुल चुकी है। ये पहले भी जो उत्तराखंड क्रांति दल जो था, पहले भी हमको हमारे सीनियर लीडर बताते थे कि किस प्रकार दिल्ली से और मुंबई से चंदा करके उस चंदे का कैसा कैसा उपयोग करते हैं, हमारी सब जानकारी में है। देखो उत्तराखंड राज्य बनाया है, उत्तराखंड के प्रत्येक दुकानदार ने, यहाँ के स्टूडेंट ने, यहाँ के जनमानस ने, यहाँ की महिलाओं ने उत्तराखंड बनाया है। और उसके बाद अगर दूसरे नंबर पर किसी ने बनाया है वह अटल बिहारी वाजपेयी ने और भारतीय जनता पार्टी ने उत्तराखंड बनाया है। इसलिए हम यहाँ की भावनाओं को समझते हैं, यहाँ के दर्द को हम समझते हैं। वो दस साल जो बर्बाद हुआ उसमें हमारा विकास नहीं हो पाया। और उसके बाद पाँच पाँच साल रहे कांग्रेस के लोग। कांग्रेस के समय में कांग्रेस का पैसा ही नहीं था। कांग्रेस के समय में आपने देखा होगा कि हम आपदा में देखा होगा वहाँ के जो आपदा राहत कार्य जो जा रहा था, सामान जो जा रहा था केदारनाथ को, वो प्रशासन के पास, और उस समय की जो तत्कालीन हमारी कांग्रेस की सरकार थी उनके बाद उनमें डीजल भरने को पैसा नहीं था, कर्मचारी को तनख्वाह देने को पैसा नहीं था। आज हमारी सरकार आई है तो हमारी जो डबल इंजन की सरकार है, एक लाख तिरपन हज़ार करोड़ रुपया मोदी जी ने हमको एक्स्ट्रा दिया उत्तराखंड को। तो इसलिए मेरा संदेश ये है कि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उत्तराखंड में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना, बनाओ और उसमें द्वाराहाट विधानसभा से भी जो है एक कमल का फूल, एक विधायक जो है यहाँ से बन के जाना चाहिए, ताकि जहाँ का विकास धूर्त गति से हो, यहाँ का विकास सुचारू रहे। इसलिए मेरा संदेश सबसे ये है कि केंद्र में नरेंद्र मोदी जी हैं, प्रदेश में भी आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाओ, द्वाराहाट में भी भारतीय जनता पार्टी को लाएँ। ये मेरा सबसे संदेश है, यही मैं कहना चाहूँगा अपने क्षेत्र की जनता को।
धन्यवाद सर वक्त अपना देने के लिए। तो यहाँ पर देखिए अनिल शाही ने अपनी बात रखी है। इसी के साथ जो डबल इंजन की सरकार है, क्या वो इस बार भी प्रदेश में अच्छा कर पाएगी? क्या केंद्र के साथ प्रदेश में भी बीजेपी को मौका दिया जाएगा? क्या द्वाराहाट की जनता बीजेपी को मौका देगी? और कितनी तेज गति के साथ विकास के स्टेशन पर ये डबल इंजन की सरकार पहुंच पाएगी, या आने वाले दस मार्च के परिणाम में साफ हो जाएगा? फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही। आप देखते रहे प्रतिपक्ष संवाद। नमस्कार।